डिए विए आज हम बात करेंगे विच कॉलेज तू चूज इप ट्रिपल एटी और एन इट पॉर्स इप इस ग्लोबली रिनॉर्ड कॉलेज और बेस्ट कॉलेज इन आब कंट्री बट ट्रिपल आइटी जो कॉलेज है उनकी जो में एकाडमिक होती है वह काफी तो NIT में number of branches जो offer होते हैं या number of programs जो offer होते हो बहुत ज्यादा होते हैं ठीक है अब अगर हम for example academics के बात कर लगने जैसे IIT की जो academics होती है, IIT के academics बहुत ही rigorous होती है but also depends कि कौन से IIT में आप हो जहां अगर हम IIIT के बात करें, IIIT में CS और IT के academics of course काफी ज्यादा होती है research work ज्यादा होता है उनमें but उसके फाइदे भी होता है then अगर हम IIT के बात करें तो NIT में एक balance होता है हो सकता है थोड़ा academics lenient हो लेकिन उनके practical काफी ज्यादा होती है next अगर हम बात करें infrastructure तो infrastructure में IIT of course world class IIT के infrastructure है but to add on that IIT has a very good fest, very popular fest sports, cultural or tech लेकिन अगर हम IIIT के बात करें तो IIIT में sports और cultural fest थोड़े close door होता है but जो उनकी tech fest हो बहुत popular होती है NIT की बात करें तो NIT में जो fest होते हैं वो overall तीनों का almost similar होता है tech हो या sports हो या cultural हो अब अगर हम placement की बात करें तो IIT की placement of course अबसे अच्छी होती है लेकिन IIIT की भी placement CS और IIT की almost comparable है IIT से specifically IIIT Hyderabad का अगर हम NIT की बात करें तो NIT में companies काफी जादा आती है so you will have more opportunities there because companies के numbers जादा है so अगर आपको चूज करना इन तिनों colleges में है so please first decide कि आपको co-curricular activities में जाना है आपको research में जाना है या आपको placement लेना है thank you